Jungle. Audio Jungle.
सब्सक्राइब करें B news को और बेल आइकन दबाएँ।
बिजनौर जनपद के प्राचीन इतिहास को स्पष्ट करने के लिए प्रमाणों का अभाव है। बुद्धकालीन भारत में भी चीनी यात्री ह्वेनसांग ने छह महीने मतीपुरा, मंडावर में व्यतीत किए। हर्षवर्धन के बाद राजपूत राजाओं ने इस पर अपना अधिकार किया। पृथ्वीराज और जयचंद की पराजय के बाद भारत में तुर्क साम्राज्य की स्थापना हुई। उस समय यह क्षेत्र दिल्ली सल्तनत का एक हिस्सा रहा। तब इसका नाम कट्टेहर क्षेत्र था। कहा जाता है कि सुल्तान इल्तुतमिश स्वयं साम्राज्य विरोधियों को दंडित करने के लिए यहाँ आया था। मंडावर में उसके द्वारा बनाई गई मस्जिद आज तक भी है। औरंगज़ेब के शासनकाल में जनपद पर अफगानों का अधिकार था। ये अफगानिस्तान के रो कस्बे से संबंधित थे। अत ये अफगान रोहिले कहलाए और उनका शासित क्षेत्र रुहेलखंड कहलाया। नजीबुद्दौला प्रसिद्ध रोहेला शासक था, जिसने पत्थरगढ़ का किला को अपनी राजधानी बनाया। बाद में इसके आसपास की आबादी इसी शासक के नाम पर नजीबाबाद कहलाई। इस क्षेत्र में कई राजपूत रियासतें भी रही, जिसमें हल्दौर, राजा का ताजपुर, शेरकोट आदि प्रमुख थी। वहीं साहनपुर जाट रियासत थी। रोहिलों से यह क्षेत्र अवध के नवाब के पास आया, जिसे सन 1801 में ईस्ट इंडिया कंपनी ने ले लिया। आज़ादी की प्रथम लड़ाई में जनपद ने अविस्मरणीय योग दिया। आज़ादी की लड़ाई के समय सर सैयद अहमद खां यहीं पर कार्यरत थे। उनकी प्रसिद्ध पुस्तक तारीख सरकशी ए बिजनौर उस समय के इतिहास पर लिखा गया महत्वपूर्ण दस्तावेज़ है। प्रसिद्ध क्रांतिकारियों चंद्रशेखर आज़ाद, पम राम प्रसाद बिस्मिल, अशफाकुल्लाह खां, रोशन सिंह ने पैजनिया में शरण लेकर ब्रिटिश सरकार की आँखों में धूल झोंकी। चौधरी चरण सिंह के साथ शिक्षा ग्रहण करने वाले बाबू लाखन सिंह ढाका ने आज़ादी की लड़ाई में अपनी आखिरी सांस तक लगा दी। अलजन माहेश्वरी जट नामक एक गाँव में हुआ था। बिजनौर का पानी भारत का सबसे शुद्ध पानी माना जाता है, इसीलिए इसको जिला बनाया गया। कांग्रेस द्वारा लड़ी गई आज़ादी की लड़ाई में भी जनपद का महत्वपूर्ण योगदान है।